Hello friends, I am Asha ma'am and welcome back to English with Asha ma'am. आज मैं आपके लिए एक स्टोरी लेकर आई हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इसका टाइटल है the gift of fortitude. Fortitude का मतलब होता है जैसे कि अगर कोई मुश्किल हालात से गुजर रहा है, उसमें भी वो स्ट्रेंथ दिखाता है, करेज दिखाता है, साहस दिखाता है और धैर्य दिखाता है, उसको बोलते हैं फोर्टिट्यूड। और गिफ्ट है उपहार, तो साहस या धैर्य का उपहार। इस टॉपिक के ऊपर स्टोरी पढ़ेंगे और स्टोरी के थ्रू सीखेंगे अच्छी vocabulary. एक ही वीडियो में आप सीख सकते हो 31 प्लस न्यू वर्ड्स। मैंने डिफिकल्ट वर्ड्स आपके लिए हाईलाइट किए हुए हैं और इसके अलावा ग्रामर कॉन्सेप्ट भी सीखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का video. The gift of fortitude, साहस का उपहार। फोर्टिट्यूड यहाँ पे नाउन है और गिफ्ट भी नाउन है। The gift of fortitude. Once there lived a diligent blacksmith named Eldon. So यहाँ वंस मीन्स एक बार, एक ब्लैकस्मिथ का मतलब होता है लुहार, जो कि लोहे के उपकरण बनाता है, लोहे की चीजें बनाता है, लोहे के साथ काम करता है, तो ब्लैकस्मिथ लुहार। और नेम्ड मीन्स नाम का, एल्डन, एल्डन नाम का एक लुहार एक बार रहता था, लिव्ड रहता था, पास्ट टेंस में है, सेकंड फॉर्म है लिव की, लिव रहना, लिव्ड रहता था। और डिलीजेंट ब्लैकस्मिथ, now blacksmith तो नाउन है, तो नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है किस तरीके का लुहार था वो, डिलीजेंट, और डिलीजेंट मीन्स मेहनती। तो ये जो नाउन को डिस्क्राइब करते हैं वर्ड्स, उनको हम एडजेक्टिव्स कहते हैं। ये एडजेक्टिव है, ये नाउन है। और once there lived a diligent blacksmith named Eldon, एक बार एल्डन नाम का एक मेहनती लुहार रहता था। देयर यहाँ पे डमी सब्जेक्ट है, फॉल्स सब्जेक्ट है। Renowned for his impeccable, impeccable craftsmanship. Renowned का मतलब है प्रसिद्ध, फेमस, जिसके बारे में वो जाना जाता है, रिनाउंड। इम्पेकेबल मीन्स जिसमें कि कोई कमी ना निकाली जा सके, तो इम्पेकेबल, और जो परफेक्ट हो बिल्कुल। क्राफ्ट्समैनशिप मीन्स कला। अब यहाँ पे वो लुहार है तो जो भी वो लोहे की चीज़ें या जो भी मेटल की चीज़ों में कारीगरी करता है उसको बोलते हैं क्राफ्ट्समैनशिप, शिल्पकारिता या कारीगरी। यहाँ हमने पढ़ा renowned for his impeccable craftsmanship, तो that means कि जो ये एल्डन है वो प्रसिद्ध था अपनी परफेक्ट कारीगरी के लिए। ठीक है, इम्पेकेबल एडजेक्टिव है यहाँ पे क्योंकि क्राफ्ट्समैनशिप इसको डिस्क्राइब कर रहा है, ये नाउन है और ये एडजेक्टिव है। तो वो प्रसिद्ध था अपनी परफेक्ट कारीगरी के लिए। Eldon fashioned tools with precision, precision and care. जो एल्डन था, फैशन्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज किया गया है कि वो बनाता था टूल्स, अपने उपकरण, with precision and care. Now precision means clear, बिल्कुल स्पष्ट, जिसमें कोई हम लोग बिल्कुल भी फॉल्ट नहीं निकाल सकते। तो इतने ध्यान से, स्पष्ट तरीके से, सटीक तरीके से, एंड केयर, बहुत ही केयर करके, देखभाल करके अपने टूल्स बनाता था। एक एक टूल उसके बहुत अच्छी तरीके से बनते थे। तो यहाँ पे जो फैशन्ड है वो वर्ब के रू-, रूप में यूज्ड है यहाँ पे। Eldon fashioned tools with precision and care. Eldon बनाता था अपने उपकरण बहुत ही सटीकता के साथ और देखभाल के साथ। One day a destitute traveller sought Eldon's assistance. One day एक दिन, डेस्टिट्यूट का मतलब है कि जो बेसहारा हो, जिसका कोई घर बार ना हो, उसको बोलते हैं डेस्टिट्यूट। और ट्रैवलर यात्री, सॉट जो है वो सीक का पास्ट टेंस है, सीक मांगना, सॉट मांगी, और ये वर्ब है सेकेंड फॉर्म में। असिस्टेंस मतलब मदद, हेल्प। तो एक दिन एक बेसहारा यात्री ने एल्डन की मदद मांगी। Pleading for a modest knife to fend off the harsh wilderness. Wilderness, pleading means विनती करना, फॉर अ मॉडेस्ट, मॉडेस्ट मतलब साधारण सा, नॉर्मल सा, मामूली सा, नाइफ चाकू। फेंड ऑफ ये फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है हटाना या अपने आप को बचाना। हार्श मुश्किल, विल्डरनेस मीन्स जंगल। अब वो बेसहारा आदमी है, तो अब हम इसको पूरा सेंटेंस पढ़ के समझते हैं। Pleading for a modest knife to fend off the harsh wilderness, विनती करके कि वो जो ये ब्लैक स्मिथ है, लुहार है एल्डन, उसके लिए एक साधारण सा चाकू बनाए ताकि वो जंगल, जो ये हार्श बहुत ही मुश्किल भरा जंगल है, तो फेंड ऑफ का मतलब है बचाना। अब पूरा सेंटेंस क्योंकि लंबा है, एक बार फिर से पढ़ेंगे। One day a destitute traveller sought Eldon's assistance, pleading for a modest knife to fend off the harsh wilderness. Wilderness यहाँ पे नाउन है और ये मैंने आपको बताया ये फ्रेजल वर्ब है और प्लीडिंग वर्ब है आईएनजी फॉर्म में। मॉडेस्ट नाइफ, नाइफ नाउन है, किस तरीके का नाइफ, मॉडेस्ट साधारण, ये एडजेक्टिव है।
और डेस्टिट्यूट भी एडजेक्टिव है क्योंकि ये डिस्क्राइब कर रहा है ट्रैवलर को। अब आगे बढ़ेंगे। Instead of merely gifting a blade, Eldon invited the traveller to observe as he meticulously meticulously forged a knife of exceptional quality. अब देखिए इंस्टेड इसके बजाय, मियरली मीन्स केवल और मेटिकुलसली मीन्स बहुत ही सावधानी पूर्वक, बहुत ही केयरफुली। फॉर्ज्ड जो भी मेहनत से बनाया जाता है, यहाँ वर्ब फॉर्म में यूज्ड है कि मेहनत से बनाना, और एक्सेप्शनल बहुत ही बेहतर, बहुत अच्छा। अब देखिए इसका मतलब ये बनता है कि instead of merely gifting a blade, केवल गिफ्ट करने के बजाय एक ब्लेड, ब्लेड यहाँ नाइफ के लिए बोल रहे हैं कि केवल एक नाइफ या चाकू गिफ्ट तोहफे में देने के बजाय Eldon invited the traveller to observe. Elder ने इनवाइट किया, आमंत्रित किया उस ट्रैवलर यात्री को टू ऑब्जर्व, ऑब्जर्व करने के लिए, ध्यानपूर्वक देखने के लिए, as he meticulously forged a knife. As जैसे ही उसने बहुत ही सावधानी पूर्वक मेहनत से बनाया एक चाकू, of exceptional quality. Exceptional means बहुत ही बेहतर, बहुत ही अच्छा। क्वालिटी, उसकी जो क्वालिटी थी वो गुणवत्ता थी, वो बहुत ही अच्छी थी। तो देखिए यहाँ पे जो है एक्सेप्शनल, तो उसकी क्वालिटी कैसी थी, एक्सेप्शनल एडजेक्टिव है, क्वालिटी नाउन है, और फॉर्ज्ड यहाँ पे वर्ब फॉर्म में यूज है क्योंकि वो मेहनत से बना रहा है उस चाकू को। और ये जो है एडवर्ब है मेटिकुलसली, क्योंकि वो फॉर्ज वर्ब को डिस्क्राइब कर रहे हैं, तो एडवर्ब्स जो होते हैं वो वर्ब को डिस्क्राइब करते हैं। ठीक है, टू ऑब्जर्व यहाँ पे टू के साथ वर्ब फर्स्ट फॉर्म में यूज्ड है, इन्फिनेटिव फॉर्म में है ये। तो अब यहाँ से पढ़ेंगे कि instead of merely gifting a blade, Eldon invited the traveller to observe as he meticulously forged a knife of exceptional quality. तो इसके बजाय कि वो बस एक गिफ्ट कर दे, तोहफा दे दे एक चाकू, केवल है यहाँ पे इंस्टेड ऑफ मियरली गिफ्टिंग, तो केवल यहाँ पे मियरली भी एडवर्ब है। तो एल्डर ने आमंत्रित किया उस यात्री को कि वो ध्यानपूर्वक देखे, जैसे ही एल्डन बहुत ही सावधानी पूर्वक मेहनत से बनाता है एक चाकू को, और वो भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का। Patiently explaining the significance of resilience and perseverance. Perseverance.
पेशेंटली धैर्यपूर्वक, ठीक है, धैर्य रख के। और यहाँ पे रेजिलियंस का मतलब होता है कि ऐसे अगर डिफ़िकल्ट हालात हों उससे जो लोग इजीली रिकवर हो जाते हैं, मतलब कि वापस प्रतिरोध क्षमता होती है उनमें कि मुश्किल हालात से भी वो उभर सकते हैं, उनको बोलते हैं रेजिलिएंट। और यहाँ पे है रेजिलियंस, ये नाउन फॉर्म में यूज्ड है कि सिग्निफिकेंस, वो इम्पोर्टेंस बता रहा है, महत्व बता रहा है कि रेजिलियंस की क्या महत्व होता है, प्रतिरोध क्षमता टू रिकवर क्विकली। और परसिवियरेंस भी होता है दृढ़ निश्चय करके रखना, चाहे कितनी भी मुसीबतें आ जाए फिर भी दृढ़ निश्चय करके रखना। तो वो जब साथ साथ अपना काम कर रहा है, नाइफ बना रहा है, साथ साथ क्या कर रहा है वो बहुत ही धैर्यपूर्वक, एक तो चाकू बना रहा है और साथ साथ बता रहा है उसको कि जीवन में रेजिलियंस और परसिवियरेंस की क्या इंपॉर्टेंस है, प्रतिरोध क्षमता की और दृढ़ निश्चय करके रखने की क्या क्या इंपॉर्टेंस है, ये उस ट्रैवलर को वो बता रहा है। Eldon imbued the blade with not just steel but also the essence of fortitude. Eldon imbued, imbued का मतलब होता है गहरी भावना भर देना, ये वर्ब है, और एसेंस सार, फोर्टिट्यूड ये हमारी हेडिंग में भी हमने पढ़ा था कि मुश्किल हालात में भी साहसी बन के रहना। तो एल्डन ने गहरी भावना भर दी या भर दिया उस ब्लेड को इतनी भावना से, विद नॉट जस्ट स्टील, तो the blade with not just steel, वो स्टील का है वो चाकू जो बना रहा है, लेकिन उसके अलावा जब वो इतनी मेहनत से काम कर रहा है तो उसमें उसने अपनी गहरी भावनाएँ भी भर दी हैं, but also the essence of fortitude. तो अब जो ये नाइफ बन चुका है, जो ये चाकू बना है, उसमें क्या क्या भरा हुआ है, एक तो गहरी भावना मेहनत से, और एसेंस ऑफ फोर्टिट्यूड, फोर्टिट्यूड का मतलब मुश्किल हालात में भी साहसी बन के रहना, उसका भी सार उसमें भर दिया उसने। जब भी हम कोई काम बहुत ही मेहनत से मन लगा के करते हैं तो हम सिर्फ उस काम को ही पूरा नहीं करते, उसमें हमारी पूरी जान लगी होती है। तो यही यहाँ पे बताने का मतलब है कि एल्डन ने उस मामूली से चाकू को भर दिया, सिर्फ स्टील से नहीं, लेकिन जो भी साहस और धैर्य का सार होता है उससे भी उसको भर दिया। Grateful the traveller departed with a tool. Grateful means कृतज्ञ या आभारी होना, थैंकफुल होना। डिपार्टेड मीन्स रवाना हो जाना, चले जाना। विद अ टूल, तो ग्रेटफुल मतलब आभारी होकर वो जो यात्री था वो रवाना हुआ, विद अ टूल ऐसे उपकरण के साथ, दैट ट्रांसेंडेड, ट्रांसेंडेड मीन्स पार किया या पार करना, इट्स पर्सनल प्रोनाउन है जो कि नाइफ के लिए यूज्ड है, इट्स मटेरियल वर्थ, वर्थ मतलब मूल्य, तो जो भी मटेरियल मीन्स पैसों से रिलेटेड है कि जो उसका भौतिक मूल्य है वो उससे भी परे था। जो नाइफ है वो सिर्फ पैसों से खरीदा हुआ नाइफ नहीं है, उसमें तो एल्डन की भावनाएं भी अटकी हुई हैं। Grateful the traveller departed with the tool that transcended its material worth. तो ग्रेटफुल आभारी होकर जो यात्री था वो रवाना हुआ एक ऐसे उपकरण के साथ जो कि भौतिक मूल्य से भी पार था या परे था। ट्रांसेंड यहाँ पे वर्ब फॉर्म में यूज्ड है। The tale of Eldon's benevolence, benevolence spread far and wide. Tale कहानी, एल्डन की, बेनेवलेंस का मतलब होता है दया या कृपा। स्प्रेड फैली, फार एंड वाइड दूर दूर तक। तो एल्डन की दया की जो कहानी थी वो फैल गई बहुत दूर दूर तक। यहाँ पे एक और चीज का आपको बताना चाहते हो, देखिए ये है बेनेवलेंस। तो बी ई एन ई यहाँ पे जो रूट वर्ड है इससे शुरू होता है, जैसे कि अच्छी भावना, बेनेवलेंस दया कृपा। इसी का उल्टा अगर हम ऑपोजिट वर्ड होगा मेलेवलेंस, ठीक है, मेलेवलेंस। तो उसका एम ए एल जो है वो हमेशा क्या दिखाता है, एम ए एल जो रूट वर्ड है उसका मतलब होता है कि कुछ गलत, मेलेवलेंस गलत भावना, जेलसी भरी भावना, जलन वाली भावना। और बेनेवलेंस क्या हो गया, दया से भरा हुआ। The tale of Eldon's benevolence spread far and wide. तो एल्डन की दया की कहानियां फैल गई बहुत दूर दूर तक। Echoing the moral that true generosity, generosity lies not in charity alone but in imparting the wisdom. Far and wide तो दूर दूर तक फैल गई। एकोइंग गूंजना को बोलते हैं, गूंज, जैसे कि खाली कमरे में अगर हम आवाज़ जोर से बोलेंगे तो जो आवाज़ हमको सुनाई देगी, गूंजेगी हमारी आवाज़ खाली कमरे में, उसको बोलते हैं एको। तो एकोइंग मतलब गूंजना। जेनरोसिटी जेनरस से बना है, जेनरस हो गया एडजेक्टिव उदार, और जेनरोसिटी उदारता। Lies not in charity, charity का मतलब होता है दान, बट इन इम्पार्टिंग, इम्पार्टिंग है देना, वर्ब फॉर्म में है ये, विजडम, विजडम ज्ञान। Echoing the moral that true generosity lies not in charity alone but in imparting the wisdom. Echoing मतलब जब उसकी कहानी दूर दूर तक फैल गई तो क्या गूंज सुनाई दे रही थी, जो भी उसने सिखाया था उसकी गूंज की जो असली उदारता है, ट्रू जेनरोसिटी असली उदारता है। यहाँ पे देखिए जेनरोसिटी नाउन है, कैसी उदारता, ट्रू ये एडजेक्टिव है। ट्रू जेनरोसिटी लाइज निहित है या रहती है, नॉट इन चैरिटी अलोन, सिर्फ दान में ही नहीं रहती, अलोन केवल, but in imparting the wisdom to weather life's challenges with grace and strength.
लेकिन इम्पार्ट करने में, इम्पार्ट वर्ब है कि देने में, द विजडम ज्ञान, to weather life challenges. To weather ये फ्रेज का मतलब है कि झेलना, टू वेदर द ऑड्स, मुश्किल चीजें झेलना। यहाँ पे भी वही है, टू वेदर लाइफ चैलेंजेस, जीवन की चुनौतियों को झेलना। Imparting the wisdom to weather life challenges, जीवन की चुनौतियों को झेलना, with grace and strength. Grace शालीनता के साथ, स्ट्रेंथ साहस के साथ। जीवन की चुनौतियों को शालीनता और साहस के साथ झेलना चाहिए। ये वाला उसने ज्ञान दिया किसको? उस ट्रैवलर को। और जो नाइफ था, वो चाकू था, that was gift of fortitude, वही वो साहस का उपहार था जिसमें एल्डन ने एक उपहार के साथ साथ अपने पूरे जीवन का एक्सपीरियंस भी भर दिया था, पूरा अनुभव भर दिया था। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज की स्टोरी पसंद आई होगी और स्टोरी के ज़रिए आपने काफ़ी कुछ सीखा भी होगा। वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के रीडिंग वीडियोस एडवांस लेवल के और बेसिक लेवल के मैं रोज़ लेकर आती हूँ। प्लीज़ कमेंट्स करके भी बताइएगा आपको कैसी लगी story. And thank you friends for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।